आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में कह रहा है it is claimed that two caesium clocks if allowed to run for hundred year, मतलब दो घड़ियाँ हैं, दोनों को सामने सौ साल चलाया बिना किसी डिस्टरबेंस के, may differ only by point zero two second, और उनके अंदर इतना डिफरेंस आ गया। What does this imply for the accuracy of standard cesium clock in measuring a time interval of one second? मतलब ये बताओ अगर हम उससे एक सेकंड नापेंगे तो उसकी, उसमें क्या सीन होगा, क्या एक्यूरेसी आएगी, कितना एरर आएगा। मतलब एरर पूछ रहे हैं एक सेकंड नापने में कितना एरर दे देगा। तो हमें क्या क्वेश्चन में गिवन है, error in measuring in hundred years कितना है, वो उसने हमें दिया है पॉइंट ज़ीरो टू सेकेंड। तो हम यहाँ से सिंपली निकाल सकते हैं यूनिटरी मेथड से कि एरर जो एक सेकंड में होगा वो कितना होगा इन वन सेकंड, वो कितना होगा point zero two second divided by एक, एक साल, सौ साल में जितने सेकंड होते हैं तो वो कितने होते हैं hundred multiplied by three sixty five point two five. Three sixty five point two five क्यों? क्योंकि सौ सालों की बात हो रही है तो हर चार साल में एक लीप ईयर भी आता है, तो उस एक दिन को जो चार साल में आ रहा है उसको चार जगह बराबर बांट देंगे तो three sixty five point two five ये तो हो गए दिन। अब उसके बाद एक दिन में चौबीस घंटे, उसके बाद साठ, एक घंटे में साठ मिनट और फिर एक मिनट में साठ सेकंड, ये हो गया हमारा एरर इन वन ईयर। यहाँ से हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी seven point nine into ten raise to the power minus thirteen second. इसको हम थोड़ा सा राउंड ऑफ करके केवल टेन की पावर में लिखना चाहें तो ये सेवन पॉइंट नाइन है, इसको हम दस मान लेते हैं तो ten raise to the power minus बारह सेकंड हो गया। ठीक है, error in measurement of one second. और यही उसने हमसे पूछा था accuracy of caesium clock in measuring one in time interval of one second, तो वो होगी हमारी ten raise to the power minus twelve second और यही होगा हमारा फाइनल आंसर।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।